नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है Harshit Dwivedi. 21 नवंबर 2020 के डेली एडिटोरियल डिस्कशन में आपका स्वागत है। देखते हैं आज कौन-कौन से आर्टिकल्स डिस्कस करेंगे। पहला आर्टिकल है India's no to RCEP could still be a no. देखिए, इसके रिस्पेक्ट में ऑलरेडी मैं एक वीडियो बना चुका हूं। अगर रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप की अगर आप बात करो तो this video I already made, why India left RCEP and will it join it in future. आप आरसीईपी मेरे नाम के साथ यूट्यूब में सर्च मारिए, आपको ये वीडियो मिल जाएगी। इस वीडियो को देख लीजिए, बहुत सारे स्टैटिस्टिक्स जो इस आर्टिकल में बताए गए हैं वो इस वीडियो मैंने ऑलरेडी कवर कर रखे हैं। कुछ दो तीन एक्स्ट्रा चीजें हम लोग इस आर्टिकल में देख लेंगे। फिर नेक्स्ट है the time use survey as an opportunity lost. देखिए, टाइम यूज सर्वे दोस्तों इसलिए करवाया जाता है और रिसेंटली हमारे नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस ने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर टाइम यूज सर्वे कराया। टाइम यूज सर्वे मतलब कि जो देश के लोग हैं वो अपना टाइम किस तरीके से स्पेंड करते हैं, और इस टाइम यूज सर्वे के थ्रू बेसिकली ये पता करने की कोशिश की जा रही है कि मेन और वुमेन दोनों लोग अनपेड वर्क, अनपेड वर्क कितने दिन के लिए करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आपके घर में आपकी सिस्टर होंगी, वाइफ होंगी, आपकी मदर होंगी, जो कि घर के हाउस होल्ड वर्क करती होंगी। अभी ऐसा नहीं है आज की डेट में सिर्फ लेडीज ही करती हैं, आदमी भी मदद करवाते हैं, बट कहीं ना कहीं ये जो वर्क है घर वाला, इसका कोई पैसा नहीं मिलता है और 99.99% ये काम लेडीज ही करती हैं। तो उस केस में ये एक अनपेड वर्क है। अगर आप यूएस में चले जाओगे, मान लीजिए कल की डेट में आप कोई जॉब निकाल के यूएस सेटल होते हो, तो यूएस में जो हाउस मेट्स मिलती है ना, उनको आपको कम से कम 14 से 20 डॉलर पर आवर देने पड़ेंगे, नहीं तो आप अपना सारा काम खुद करो। इसीलिए इसको एक इकोनॉमिक वैल्यू मान के टाइम्स यूज सर्वे करके ये जो अनपेड वर्क है, और केवल घर के हाउस होल्ड कोर की बात नहीं कर रही, मान लीजिए आपने कहीं जाके पढ़ाया और उसके पैसे नहीं लिए, तो किसी भी प्रकार का अनपेड वर्क अगर आप करते हो तो उसको पता करने के लिए यूज किया जाता है टाइम यूज सर्वे। अब बेसिकली सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 5.4 और कहीं ना कहीं ये जो टाइम यूज सर्वे है वो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 1 से लेके 10 तक एसोसिएटेड है। तो इन सब चीजों के बारे में जो जो भी इंपॉर्टेंट फैक्टर्स इस आर्टिकल में बताए गए उसको देखेंगे। नेक्स्ट है Scorched Earth Politics. सबसे पहले तो Scorched Earth Politics होती क्या है? देखिए, वर्ल्ड वॉर 1 और वर्ल्ड वॉर 2 के समय पे ये शब्द बहुत फेमस हुआ था, Scorched अर्थ। होता ये था कि मान लीजिए दो कंट्रीज आपस में लड़ रही हैं, जैसे कि जापान और चाइना आपस में लड़ रही हैं, तो जापान की फोर्सेस आगे बढ़ी, पीछे से चाइना की फोर्सेस ने पुश बैक किया। अब मान लीजिए जापान की फोर्सेस बैक ट्रैक कर रही हैं, तो वो पता है क्या करती थी, बैक ट्रैक करते वक्त वो जिस इलाके में अभी हैं वहां पे हर चीज गंदा कर देती थी। तो वहां पे घरों को जला देंगी, वहां के पेड़ों को काट देंगी, वहां के पानी में जहर मिला देंगी। वो ऐसा क्यों करते हैं? Scorched अर्थ कहने का मतलब है कि वो जिस तरह, जिस जगह से बैक ट्रैक कर रहे हैं, जिस जगह से वापस जा रहे हैं, उस जगह को बर्बाद कर दो। तो आगे की आर्मी जब उस जगह पे आएगी तो पानी पिएगी तो मर जाएगी, उसको कोई भी रिसोर्सेज उस जगह पे नहीं मिलेंगे। मतलब एक ऐसा बेस जिसको आपने अभी के लिए ऑक्यूपाई कर रखा है और जो अभी आपके हाथ में नहीं, आपके हाथ से बाहर जा रहा है, तो जाने से पहले आप उस बेस को बर्बाद कर दो। कुछ ऐसा ही डोनाल्ड ट्रंप के लिए बोला जा रहा है। डोनाल्ड ट्रंप नवंबर दिसंबर के लिए अभी प्रेसिडेंट हैं, जनवरी से जो बाइडन आ जाएंगे, तो जो बाइडन के आने से पहले पूरा का पूरा ये जो प्रेसिडेंशियल टर्फ है अपने ऑफिस को बहुत गलत तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं डोनाल्ड ट्रंप साहब, ये सब यहाँ पे बताया जा रहा है, इसको देखेंगे। और फाइनली एक या दो बोल बच्चन टाइप के पॉइंट्स दे रखे हैं डिजिटल नेशन के लिए। देखिए डिजिटल नेशन वाले यहाँ पे जो पॉइंट्स है बहुत ही जनरलाइज्ड हैं। रिसेंटली हुआ यह है कि बेंगलुरु टेक समिट हुई और बेंगलुरु टेक समिट में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने अपना भाषण दिया और उस भाषण के दौरान उन्होंने डिजिटल पेमेंट से रिलेटेड जो भी चीज बोली है उसको मैं यहाँ पे आपके साथ डिस्कस करूंगा। कुछ खास बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पॉइंट्स नहीं है, काम भर के ऐसे पॉइंट्स से बता दूंगा। तो आगे बढ़ने से पहले वीडियो पर लाइक का बटन, अगर अब तक चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर दीजिए। मेरे द्वारा बनाई गई और वीडियोस को देखने के लिए आप चैनल के मेंबर भी बन सकते हैं ज्वाइन बटन दबा के। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे आपको इस लेक्चर की पीडीएफ मिल जाएगी। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, आपकी जेन्युइन डाउट्स के जवाब दूंगा। तो भैया India's no to RCEP could still be a no. The circumstances under which New Delhi has distanced itself from the RCEP negotiations have hardly improved. भैया देखिए, रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप में ना पार्टिसिपेट करने के चलते इंडियन गवर्नमेंट को काफी क्रिटिसाइज किया जा रहा है। ये बोला जा रहा है कि आरसीईपी की जो कंट्रीज हैं इनकी ग्लोबल जीडीपी 30% है, इनकी ग्लोबल पॉपुलेशन 30% है, दुनिया भर का लगभग 28% ट्रेड इनसे निकलता है। लेकिन अगर आप बात करो दोस्तों, आरसीईपी में जो 15 कंट्रीज ज्वाइन की, अगर आप ओवरऑल ट्रेड उनका देखोगे ना तो 44% उनका ओवरऑल ट्रेड आपस में ही हो रहा है। मतलब ये जो आरसीईपी की 15 कंट्रीज हैं ये 44% अपना ट्रेड आपस में ही कर रही हैं। तो कहीं ना कहीं आरसीईपी के साथ एक चीज तो पक्की है कि ये लोग अपनी रीजनल वैल्यू चेन्स को स्ट्रांग कर रहे हैं। ठीक है, ग्लोबल वैल्यू चेन्स तो छोड़ो, बट रीजनल वैल्यू चेन्स, ये जो एशिया पैसिफिक के इलाके में आपका आरसीईपी आ रहा है, अपनी रीजनल वैल्यू चेन्स ये नो डाउट स्ट्रांग कर रहे हैं। इंडिया इसका पार्ट अभी के लिए नहीं है। इंडिया इसका पार्ट क्यों नहीं? क्योंकि आरसीईपी का जो बेसिक मैंडेट है वो ये है कि एक कंट्री में जो सामान बना है जब वो दूसरी कंट्री में पहुंचे तो दूसरी कंट्री में ऑलमोस्ट निग्लिजिबल इंपोर्ट ड्यूटी पे वो एंट्री मार जाए। ये आरसीईपी का बेसिक कंसेप्ट है। इंडिया को इस कंसेप्ट के बारे में पता था। प्रेजेंट फॉर्म में जो आरसीईपी है, अगर इंडिया उसका पार्टिसिप उसमें पार्टिसिपेट कर लेता तो इंडिया का जो इतना बड़ा मार्केट है वो इन कंट्रीज के लिए खुल जाता। लेकिन कहीं ना कहीं इंडिया जो चीज चाहता था वो उसको इस पार्टनरशिप में मिली नहीं, इसीलिए इंडिया ने आरसीईपी ज्वाइन नहीं किया। इंडिया क्या क्या चाहता था ये मैंने इस वीडियो में भी बताया था और आज की वीडियो में भी थोड़ा थोड़ा डिस्कस करूंगा। मैं बहुत ज्यादा डिटेल में इस आर्टिकल में नहीं जाऊंगा क्योंकि काफी सारे पॉइंट्स रिपीटेड होंगे अगर पहले वाली वीडियो देख रखी है तो। अब देखिए यहाँ पे एक्सपर्ट्स के क्या व्यू पॉइंट्स आ रहे हैं। एक्सपर्ट्स के व्यू पॉइंट ये आ रहे हैं कि आरसीईपी का जितना बोल बाला और जितना हुआ दिख रहा है ना कि ये ये कर देगा, कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक इंटीग्रेशन कर देगा ईस्ट एशिया में, इतना कुछ देखिए होने वाला है नहीं। क्योंकि ऑथर्स ये बोल रहे हैं कि एक ऐसा ही एग्रीमेंट आने की बात हुई थी जिसका नाम था ट्रांस पैसिफिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट। अब ट्रांस पैसिफिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट को डोनाल्ड ट्रंप ने छोड़ दिया, बराक ओबामा उसको प्रमोट कर रहे थे। तो ऑथर्स बोल रहे हैं कि अगर ये ट्रांस पैसिफिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट आ जाता तो ये कुछ खास नहीं कर पाता, ये जो आरसीईपी आया है वो भी कुछ खास नहीं कर पाएगा, ऐसे बहुत से एक्सपर्ट्स का बोलना है। बट यहां पे जो इस आर्टिकल के ऑथर हैं उनका क्या बोलना है, और बेसिकली इस आर्टिकल के ऑथर हैं विश्वजीत धर साहब। विश्वजीत धर साहब के बारे में बात की जाए तो ये प्रोफेसर हैं centre for economic studies and planning, school of social sciences, Jawaharlal Nehru university. तो यहां पे क्या बोल रहे हैं विश्वजीत धर साहब, ये बोल रहे हैं कि देखिए ट्रांस पैसिफिक पार्टनरशिप का जो एग्रीमेंट था ना, वो पूरी तरीके से फ्री ट्रेड को प्रमोट नहीं कर रहा था। वहाँ पे मैनेज ट्रेड था, बहुत सारे रेगुलेटरी इश्यूज थे, कंट्रोवर्शियल लेबर लॉस थे, एनवायरमेंटल स्टैंडर्ड पे बहुत ज्यादा फोकस था, एंटी करप्शन, मतलब अगर रेगुलेटरी बैरियर्स और ट्रेड फ्लोज को इंपीट हुआ, देखिए मतलब जो टीपीपी, कुल मिला के आप ये समझ लीजिए, ऑथर ये बोल रहा है कि जो टीपीपी वाला एग्रीमेंट यूएस लाने की कोशिश कर रहा था, उसमें environmental standards, labour laws, anti corruption agenda इतना ज्यादा था कि वो एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट बन नहीं पाता। लेकिन जब बात हो रही है आरसीईपी की, आरसीईपी एक्चुअली में एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है। आरसीईपी देखिए क्या कर रहा है, it includes traditional market access issues following the template provided by WTO, यानी World Trade Organization. However, it also includes issues that are currently being discussed by several groups of WTO member as a part of their agenda to reform the multilateral trading system. कहने का मतलब यह है दोस्तों, इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स, इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन, इन सब चीजों को लेके कहीं ना कहीं ओवरऑल आरसीईपी बहुत ओपन है। तो यानी इस चीज को कहना बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं होगा कि मान लीजिए रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप के बेसिक एग्रीमेंट को इंडिया फॉलो कर लेता तो अलीबाबा जो कि इतना बड़ा ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है चाइना का, हो सकता है वो इंडिया में उसकी दुकान खुल जाती। तो कुल मिला के बात यह है कि आरसीईपी नाम का जो सिस्टम है ये बहुत ओपन है। इसको ट्रांस पैसिफिक पार्टनरशिप के साथ कंपेयर मत करिए। ट्रांस पैसिफिक पार्टनरशिप्स में बहुत सारे चेक्स एंड बैलेंसेस हैं। और इंडिया ने यहां पे पार्टिसिपेट क्यों नहीं किया? क्योंकि इंडिया जो जो चीजें, जो जो लिबरलाइजेशन अपने लिए चाह रहा था वो इंडिया को नहीं मिल रही थी। अगर प्रेजेंट फॉर्म में जो आरसीईपी साइन किया है, इंडिया ज्वाइन कर लेता, इंडिया का इतना बड़ा मार्केट खुल जाता। अब मेन बात यह कि इंडिया के कंसर्न्स क्या थे यहाँ पे। इंडिया के कंसर्न्स बताता हूँ, ये थोड़े से स्टैटिस्टिक्स इस पे भी थोड़ी देर में वापस आएंगे। इंडिया चाहता था कि जो सर्विस सेक्टर है इन कंट्रीज का वो इंडिया के लिए खोला जाए। देखिए इंडिया सर्विस सेक्टर में बहुत आग, आगे है, IT services, तो सर्विसेज ट्रेड खोला जाए और सर्विसेज ट्रेड में जो लोगों का मूवमेंट है वो हो सके। इंडिया की दोस्तों एक बहुत बड़ी आबादी है जिसको एम्प्लॉयमेंट की जरूरत है। तो अगर इकोनॉमीज एक दूसरे के लिए खुल रही हैं तो इंडिया ने बोला कि भाई हमारे देश के लोगों का आपके देश में नौकरी कर पाना पॉसिबल हो, ये हम चाहते हैं। तो मूवमेंट ऑफ नेचुरल पर्सन होना चाहिए, लेकिन मूवमेंट ऑफ नेचुरल पर्सन को आरसीईपी ने करने से मना कर दिया। बाकी कंट्रीज ने बोला कि नहीं भाई, गुड्स का मूवमेंट तो होगा, नेचुरल पर्सन का मूवमेंट नहीं होगा। तो गुड्स के मूवमेंट में तो आप देखो कि इस हद तक लिबरलाइजेशन हो रहा है, और अभी नहीं पहले से ही चाइना ने जो पहले वो टैरिफ चार्ज करते थे, इंपोर्ट ड्यूटीज चार्ज करते थे, वो चार्ज करते थे 9.4% 2014 में, बाद में इसको कम करके 1.2% कर लिया। यानी ऑस्ट्रेलिया से जो गुड्स चाइना में घुसते हैं और एशियन कंट्री से जो गुड्स चाइना में घुसते हैं उस पर चाइना इंपोर्ट ड्यूटी 1.2% चार्ज कर सकता है। कैन you believe it दोस्तों, बहुत कम इंपोर्ट ड्यूटी है। इंडिया में जो मिनिमम इंपोर्ट ड्यूटी है वो 13-15% है, बाकी 20%, 25%, 28%, 40, 40, 60, 60% तक इंपोर्ट ड्यूटीज है इंडिया में। बट यहां देखिए आरसीईपी साइन करने से पहले ही इंपोर्ट ड्यूटी कम हो रखी है। मेन चीज तो इंपोर्ट ड्यूटी होती है ना, टैरिफ। अब आप देखो, हम लोग अगर एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स को यूएसए से या दूसरी कंट्रीज से इंडिया में इंपोर्ट करने लगे, तो मान लीजिए वियतनाम या चाइना में बना हुआ वीट हमने इंडिया में इंपोर्ट करना शुरू कर दिया और 30% इंपोर्ट ड्यूटी के बजाय हम 2% इंपोर्ट ड्यूटी लेने लगे, तो हमारे जो किसान हैं जो ऑलरेडी गरीब हैं वो तो बर्बाद ही हो जाएंगे, किसी लायक नहीं रहेंगे, ठीक है ना। इसीलिए कहीं ना कहीं टैरिफ्स लगाने जरूरी होते हैं। आरसीईपी का कंसेप्ट क्या है कि हम भाई दूसरी जगहों से आगे आने इंपोर्ट के ऊपर टैरिफ्स नहीं लगाएंगे। तो अब देखिए क्या बोल रहे हैं कि भैया ये जो ऑस्ट्रेलिया और एशियन मेंबर्स के लिए चाइना ने कहा कि हम जो रेट कट्स हैं उसको 1.2% तक ले आएंगे, कब तक? By the tenth year of implementation of RCEP. तो 2014 में चाइना की जो इंपोर्ट ड्यूटीज थी 9.4% फॉर ऑस्ट्रेलिया एंड एशियन, ये भाई tenth year of implementation of RCEP तक 1.2% पे पहुंच जाएंगी। अभी भी बहुत कम है। इसी प्रकार की कुछ छूट वियतनाम दे रहा है चाइना को, इस प्रकार की छूट देखिए इंडिया नहीं दे सकता, क्योंकि फर्स्ट ऑफ ऑल इंडिया की मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटी अच्छी है नहीं, हमारी एक्सपोर्ट कॉम्पिटिटिवनेस उतनी अच्छी है नहीं, तो हम ज्यादा एक्सपोर्ट कर नहीं पाएंगे। अगर वियतनाम, फिलीपींस, इंडोनेशिया जैसी कंट्रीज के सामने ऑप्शन मिले कि उनको इंडिया से इंपोर्ट करना है या चाइना से, तो ज्यादातर चीजें वो चाइना से इंपोर्ट करेंगे। तो चूंकि हमारी एक्सपोर्ट कॉम्पिटिटिवनेस ज्यादा नहीं और हमको यहाँ पे घाटा हो रहा, तो सरकार ने बोला चलो एक जगह पे घाटा तो दूसरी जगह पे फायदा दीजिए, सर्विस सेक्टर खोलिए अपना हमारे इंडिया के लिए, हमारे लोगों को अपने देश में आके नौकरी करने दीजिए। इस चीज के लिए मना कर दिया कंट्रीज ने। इन्होंने बोला कि देखिए नौकरियां खुली हैं, केवल मैनेजरियल पोजीशंस में बाहर के लोग आ सकते हैं हमारी कंट्रीज में, बाकी नेचुरल पर्संस का मूवमेंट हम अलाउ नहीं करेंगे। अब ये एक बहुत बड़ा पॉइंट है जिसके साथ इंडिया तैयार नहीं था। दूसरी बात, डिस्प्यूट सेटलमेंट प्रोसीजर्स के ऊपर बहुत बड़ा प्रॉब्लम थी कि मान लीजिए कल की डेट में ट्रेड इश्यूज को लेकर कंट्रीज के बीच में डिस्प्यूट्स आ जाते हैं, तो उसको कैसे पास किया जाएगा। तो इन्वेस्टर स्टेट डिस्प्यूट सेटलमेंट वाला जो मैकेनिज्म है ये अभी भी पूरी तरीके से आरसीईपी में फिक्स नहीं हुआ है। आरसीईपी का चार्टर जरूर साइन हो गया, पर 2 साल बाद ये प्ले में आएगा और तब तक आईएसडीएस मैकेनिज्म में क्या होता है इसको भी देखने वाली बात है। फिर ई कॉमर्स भाई, इन्वेस्टमेंट और ई कॉमर्स। ई कॉमर्स, अब भैया अलीबाबा जैसे इंटरप्राइजेस अगर इंडिया में आके दुकान खोल देंगे तो फ्लिपकार्ट जैसे वैसे ही नहीं खड़े हो पाएंगे। अमेजॉन से तो कंपीट करने में फ्लिपकार्ट की हालत खराब है। और फ्लिपकार्ट भी कौन सा पूरी तरीके से डोमेस्टिक या इंडियन रहेगा, फ्लिपकार्ट में बहुत बड़े स्टेक्स हैं चाइना के। तो कहीं ना कहीं देखिए इंडिया के कंसर्न्स पूरी तरीके से यहां नहीं माने गए और भी बहुत से कंसर्न्स हैं जो कि मैंने पहले की वीडियो में बता रखा था, आप उस वीडियो को देखिए जाके। अब चूंकि इंडिया के कंसर्न्स को नहीं माना गया है तो क्या ये आरसीईपी की कंट्रीज नहीं चाहती कि इंडिया है? जी बिल्कुल चाहती है, और इंडिया के लिए एक डोर ओपन भी है अभी। अगर इंडिया एक रिक्वेस्ट सबमिट करता है कि वो आरसीईपी का मेंबर बनना चाहता है तो इंडिया की मेंबरशिप को वो लोग कंसीडर कर सकते हैं। बट अभी के सर्कमस्टांसेस में इंडिया मोस्ट प्रोबेबली आरसीईपी की मेंबरशिप के लिए you know interested नहीं होगा, उसकी कुछ वजहें हैं।
उसकी वजह यहाँ देखिए क्या बताई गई। Question is, have the circumstances under which India had distanced itself from the RCEP negotiations become any better for it to join the agreement in near future? यानी आरसीईपी से जिन बातों पे इंडिया का जो ओवरऑल सिनारियो था वो बदल गया था, क्या वो बातें अब सही हो गई हैं? तो नहीं दोस्तों। The first is during RCEP negotiations, India has raised a number of concerns. Two of which, namely the levels of market access it was expected to provide, especially the deep cuts in tariff on imports from China, and provisions relating to investment chapter, have become even more significant over the past several months. पहली चीज तो ये है कि भैया हमको किस हद तक टैरिफ रिलैक्सेशन देना पड़ेगा उन प्रोडक्ट्स को जो कि चाइना से आ रहे हैं। हम एक लिमिट से ज्यादा टैरिफ रिलैक्सेशन नहीं दे सकते, पहली बात तो इंडिया ने बोला। तो चलो 28 और 30% की जो इंपोर्ट ड्यूटी उसको हम 14-15% पे ला सकते हैं, बट 5 या 6% पे नहीं ला सकते। दूसरी बात इन्वेस्टमेंट। चाइनीज कंपनियों के पास पैसा बहुत है, वो दुनिया भर की कंट्रीज में इन्वेस्ट करती फिरती हैं, तो इंडिया की कंट्रीज में भी इन्वेस्ट करेंगी, लेकिन इंडिया की कंट्रीज में इन्वेस्टमेंट अभी के लिए रोक दिया इंडिया वालों ने। क्यों? क्योंकि बॉर्डर पे क्लैशेस हुए गलवान वैली पे। तो अगर गलवान वैली जैसे क्लैशेस है, नेशनल इंटरेस्ट में इंडिया अगर रोकना चाहे इस तरीके के इंपोर्ट्स को तो रोक ही नहीं पाएगी अगर आरसीईपी को ज्वाइन कर रखा है। तो बॉर्डर क्लैशेस होंगे तो चाइनीज प्रोडक्ट्स के ऊपर इंपोर्ट रिस्ट्रिक्शंस तो लगेंगे ही लगेंगे। तो कहीं ना कहीं चाइनीज प्रोडक्ट्स इन्वेस्टमेंट्स के ऊपर बैन लगाना ये इंडिया तभी कर सकता है जब वो आरसीईपी का पार्ट ना हो। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, आज की डेट में आत्मनिर्भर बनना बहुत ज्यादा जरूरी है। इंडिया की जो गवर्नमेंट ये इनिशिएटिव ले रही है कि भाई हमको अपनी डोमेस्टिक वैल्यू चेन्स को स्ट्रॉन्ग करना, ये बहुत जरूरी है। आरसीईपी को अगर हम लोग ब्लाइंडली फॉलो कर लेंगे तो डोमेस्टिक वैल्यू चेन्स और डोमेस्टिक प्रोडक्शन को एक लिमिट से ज्यादा हम लोग डेवलप नहीं कर पाएंगे। अब डिपेंड ये करता है कि हमने आरसीईपी को ना ज्वाइन करने वाला टफ डिसीजन तो ले लिया, लेकिन उसके बाद का जो प्रोसेस है कि अपने आप को उतना कैपेबल बनाना, क्या ये हम कर पाएंगे, ये समय बताएगा। आगे बात करते हैं टाइम यूज सर्वे की। तो टाइम यूज सर्वे 2019 को नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस ने कंप्लीट कर लिया। पूरे एंटायर कंट्री का सर्वे हुआ है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने करवाया। भाई बड़ी बात है, इतनी बड़ी पॉपुलेशन जो कि अलग-अलग एक्टिविटीज में इन्वॉल्व है, यहाँ पे सारे मेन और वुमेन का डाटा निकाल पाना कि वो कौन सी पेड एक्टिविटी में इन्वॉल्व है, कौन सी अनपेड एक्टिविटी में इन्वॉल्व है, ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है। अब अनपेड एक्टिविटीज की बात करें तो दोस्तों अनपेड एक्टिविटी में बहुत तरीके की एक्टिविटीज आती हैं। आप किसी एनजीओ के लिए जाके किसी वृद्धाश्रम में लेडीज को या फिर बच्चों को फ्री में पढ़ाओ तो वो भी एक वॉलंटियर अनपेड एक्टिविटी है। एक अनपेड एक्टिविटी है जो कि आप मजबूरी में करते हो, तो जो काम भी आप कर रहे हो, ठीक है, और अनपेड है, चाहे वो लीजर का काम हो, चाहे सेल्फ केयर एक्टिविटी हो, चाहे सोशलाइजिंग हो, सीखना हो, पढ़ाना हो, ठीक है, या फिर घर का कोर करना हो, इन सब कामों में वुमेन ने और मेन ने कितना समय दिया, इस चीज को पता करने के लिए टाइम यूज सर्वे करवाया जाता है। अब ये सर्वे कराने का तरीका इंडिया में अलग है और दूसरे डेवलप्ड कंट्रीज में अलग है। ऑब्वियस ही बात है, डेवलप्ड कंट्रीज में जो लोग हैं वो पढ़े लिखे होते हैं, उनको ऑनलाइन सिस्टम्स चलाना आता है, तो उनके पास अपने ऑनलाइन सिस्टम्स होते हैं, वो उस पर लॉगिन करके अपने 24 घंटे के टाइम में उन्होंने क्या क्या किया वहां पे वो इनपुट कर देते हैं और डाटा मिल जाता है वहां की अथॉरिटीज को। इंडिया में ऐसा नहीं है। इंडिया में ज्यादातर जनता गरीब है, उनको इतना नेट चलाना आता नहीं, जो भी थोड़ा बहुत नेट चलाना आता है उसमें ये चीज पॉसिबल है नहीं। इसीलिए टाइम यूज स्टैटिस्टिक्स को रिकॉर्ड करने के लिए फेस टू फेस इंटरव्यू करने पड़ते हैं इंडिया में, जो कि एक काफी मुश्किल काम है। अब अगर आप टाइम यूज सर्वे की बात करो इंडिया में, तो देखिए टाइम यूज सर्वे को ग्लोबली करवाया जा रहा है, केवल इंडिया नहीं दुनिया भर में हो रहा है। टाइम यूज सर्वे को एक्चुअली में कराया क्यों जा रहा है? दो वजहों से ऐसा बोला जा रहा है कि करवाया जा रहा है। जो रिसेंट दो डेवलपमेंट हुए हैं जो कि टाइम यूज सर्वे पे फोकस करते हैं। पहला डेवलपमेंट तो यह है कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को 2030 तक हमें कंप्लीट करना है, यह पहला गोल है। दूसरा एक रेजोल्यूशन लिया गया था on the nineteenth international conference on labour statistics, जिसका टाइटल था statistics on work employment and labour under utilisation. ये आईएलओ ने करवाया था 2013 में। अब कहीं ना कहीं इस कॉन्फ्रेंस में भी जो लेबर प्रोडक्टिविटी है, जो लेबर का काम है, लेबर का एम्प्लॉयमेंट है, इसको पता करना और उसके बाद लेबर्स को सही जगह पे डिप्लॉय करना, ये ये कॉन्फ्रेंस कराने की कोशिश कर रही है। तो अगर सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को इंप्लीमेंट कराना है 2030 तक, तो ये इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन की ये जो कॉन्फ्रेंस है, international conference on labour statistics, इसके एम्स को इंप्लीमेंट करवाना है तो कहीं ना कहीं टाइम यूज सर्वे इंपॉर्टेंट हो जाता है। Government of India no doubt sustainable development goals को इंप्लीमेंट करना चाहती है और कुछ हद तक ये जो दूसरा कॉन्फ्रेंस है आईएलओ वाला, इसको भी इंप्लीमेंट करना चाहती है। और इसके लिए जो टाइम यूज सर्वे का डाटा है बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एक कंट्री का सोशल फैब्रिक और इकोनॉमिक फैब्रिक को पता करने के लिए टाइम यूज सर्वे की डाटा की जरूरत है। ओके, लेकिन अब यहां पे कुछ पॉइंट बोले जा रहे हैं। जो बेसिक एलिमेंट कहा जा रहा है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल का, और ये जो इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन की, उस बेसिक कंपोनेंट को हमारे देश की टाइम यूज सर्वे में इस्तेमाल नहीं किया जा रहा। अब ये कौन से बेसिस पे यहाँ पे ऑथर बोल रही हैं, इंदिरा जी बोल रही हैं, इसको देखते हैं। First of all time use data करता क्या है, कौन से नंबर का सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल वो पूरा करता है, तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 5.4 ऑन अनपेड वर्क। वैसे तो देखा जाए तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल से लेकर सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 10 तक पूरा करता है आपका time use survey, but sustainable development four five point four जो कि है most important SDG for measuring and valuing unpaid domestic services and unpaid care, जो वुमेन और मेन दोनों प्रोवाइड करते हैं पब्लिक सर्विसेज में, इंफ्रास्ट्रक्चर में, उसको मेजर करना। अभी एसडीजी 5.4 में सारी डोमेस्टिक सर्विसेज अनपेड वर्क जो कि मेन और वुमेन कर रहे हैं उसको पता करना काम है। लेकिन इंडिया का जो टाइम यूज सर्वे है ना, वो पूरी तरीके से इन चीजों को पता नहीं कर पा रहा। यानी इंडिया का टाइम यूज सर्वे निकालने का जो तरीका है और ओवरऑल जो ऑब्जेक्टिव है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के, वो मैच नहीं कर रहे। क्यों नहीं मैच कर रहे? देखते हैं इंडिया का तरीका क्या है। Unpaid work is usually valued using the input method. ये इंडिया की बात हो रही है। Valuing the labor input in unpaid work using suitable prices, minimum wages of workers, housekeepers wages, opportunity cost of specialized wage. यानी इंडिया में जो इनपुट लेबर कॉस्ट है उस वेजेस को कैलकुलेट करके पता करने की कोशिश की जाती है कि भाई कितने रुपए का अनपेड काम किया उस पर्टिकुलर पर्सन ने। लेकिन इंडिया में जो वैल्यूएशन है ये एडिक्वेट नहीं है, क्योंकि इंडिया में केवल लेबर ने जो काम किया उसके इनपुट का वैल्यूएशन होता है, कभी भी उस इनपुट का वैल्यूएशन नहीं होता है जो कैपिटल और टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की गई है। यानी लेबर ने काम किया तो उसने कितने रुपए का काम किया ये तो आप जोड़ोगे, लेकिन उसने जिस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके काम किया वो नहीं जोड़ोगे। फॉर एग्जाम्पल, एक वुमेन्स एनजीओ में, ठीक है, आप जो विडोज है उनको पढ़ाने के लिए जाते हो कुछ, मान लीजिए आप उनको टेलरी का एक कोर्स करने गए हो, आप एक बड़े टेलर मास्टर हो, तो वहाँ पे हो सकता है कि टेलरी का कोर्स करने के लिए आपने एक टेलर मशीन मंगा रखी हो जिससे आप पढ़ा रहे हो, या फिर आपने एक बड़ा सा पीपीटी लगा रखा हो और उस बड़े पीपीटी के थ्रू आप मार्कर से पढ़ा रहे हो। बहुत सारी चीजों को आप डिप्लॉय कर सकते हो। तो यहाँ पे टेक्नोलॉजी का यूज हुआ है, कैपिटल का यूज हुआ है। तो इस कैपिटल और टेक्नोलॉजी की कॉस्ट को जोड़ा नहीं जाता है इस वैल्यूएशन में। वैल्यूएशन में सिर्फ उस आदमी ने कितना काम किया इसको जोड़ दिया जाता है। अब आप बोलोगे कि भैया अनपेड वर्क में तो जो मेन और वुमेन काम कर रहे हैं उसी को जोड़ेंगे ना, टेक्नोलॉजी को जोड़ के हम क्या कर लेंगे। लेकिन नहीं, यहाँ पे ऑथर क्या बोल रही है, ऑथर देखिए क्या बोल रही है, satellite accounts of unpaid work however takes into consideration capital technology. जो डेवलप्ड कंट्रीज है ना, यूएस यूरोप जैसी, वहाँ पे जब टाइम यूज सर्वे होता है तो अनपेड वर्क में कैपिटल और टेक्नोलॉजी की कॉस्ट को जोड़ के अकाउंट्स निकालते हैं। अब देखिए यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, अंडर दिस अप्रोच, यानी वो अप्रोच जो यूरोपियन कंट्रीज में यूज की जाती है, unpaid work is presented in terms of classification of the functions similar to the classification of the functions under the national accounts. These accounts would be comparable with the national income accounts and measure the correct contribution of unpaid work to the GDP. देखिए हमारी जीडीपी में जो भी कैलकुलेशंस होते हैं उसमें ह्यूमन वैल्यूज की भी वैल्यू होती है और जो भी टेक्नोलॉजी और जिस तरीके के कैपिटल इनपुट्स लाए गए हैं उसकी भी वैल्यू होती है। अब जब आप अनपेड लेबर वर्क को कैलकुलेट कर रहे हो तो वहाँ पे सिर्फ लेबर के वर्क को कैलकुलेट कर देना सही नहीं है, वहाँ पे उस लेबर में जिस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया उसकी वैल्यू को भी जोड़ना सही है, जरूरी है। तब ओवरऑल हमको यह आइडिया लग पाएगा कि जीडीपी में वो परसेंटेज क्या है जहाँ पे अनपेड वर्क इन्वॉल्व है। आप समझिए बात को, यहाँ पे थोड़ा सा ट्रिकी हो रहा है, मुझे पता है ये बात।
यूरोपियन कंट्रीज में जहां पे भी अनपेड वर्क होता है वहां पे सिर्फ ह्यूमन कैपिटल की कॉस्ट को नहीं, जो बाकी कैपिटल इंस्ट्रूमेंट्स टेक्नोलॉजी, जैसा कि मैंने बताया कि आपने एक बड़े प्रोजेक्टर से पढ़ाया तो वो बड़े प्रोजेक्टर की कॉस्ट भी इंक्लूड करनी पड़ेगी, तब ओवरऑल पता चल पाएगा कि अनपेड वर्क वाले एलिमेंट में एक्चुअली में ओवरऑल जो कॉस्ट है वो कितनी इन्वॉल्व है। तो ये यहां पे बोलने की बात की जा रही है। कुल मिला के कहने की कोशिश क्या की जा रही है कि जब इंडिया में अनपेड वर्क को कैलकुलेट किया जाता है तो उसको सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के बेसिक प्रीमाइसेस के हिसाब से कंपेयर नहीं किया जा सकता। तो इंडिया का जो टाइम यूज सर्वे का डाटा आएगा उसको आप लोग नेशनल इनकम अकाउंट के साथ जोड़ नहीं पाओगे। फिर देखिए क्या बोल रहा है, This accounting requires information on the assets of a household that includes assets used in domestic services, vehicles used in travel and commuting, and consumer durables. The accounting also requires wage rates prevailing in different locations. Unfortunately, this information is not collected by TUS in the backline questionnaire. जिस हाउस होल्ड में अनपेड वर्क हो रहा है उस हाउस होल्ड में अनपेड वर्क करने वाले लोग किस किस प्रकार के एसेट्स का इस्तेमाल करते हैं। तो अब भैया एक घर में एक मेड जाके अनपेड वर्क कर रही है, मतलब खैर छोड़िए, एक हाउस वाइफ ही अनपेड वर्क कर रही है, वो उस अनपेड वर्क को करने में उस हाउस वाइफ के पास क्या-क्या चीज अवेलेबल है, क्या उसके पास डिश वॉशर अवेलेबल है या फिर विम के, अ, मतलब जो बार है विम की जो टिकिया है उससे वो बर्तन रगड़ के मांज रही है और साफ कर रही है। तो ये सब बहुत छोटी-छोटी चीजों को कंप्यूट करने की यहां बात की गई है। फिर भाई एक देश की अलग-अलग जगहों के जो रेट्स होते हैं चीजों के वो अलग होते हैं। तो बंबई में जो रेट हैं वो फैजाबाद के पास के गांव से बहुत अलग होंगे। फैजा के बाद के पास के गांव से अगर पांच हजार रुपए महीने में खर्चा चलता है तो हो सकता है बंबई में पंद्रह हजार बीस हजार से भी ना चले। तो ये भी एक बड़ा चीज है कि अलग-अलग लोकेशंस पे अलग-अलग वेज रेट्स हैं, तो अलग-अलग हिसाब से कैलकुलेशन होना चाहिए, बट नहीं, इंडिया में टाइम यूज सर्वे यूनिफॉर्म तरीके से हो रहा है, रीजनल वेज रेट्स के वेरिएशन को कंसीडर नहीं किया जा रहा है। दूसरी बात, जो जेंडर वेज के बिना काम कर रहा है उस जेंडर के पास एसेट्स की ओनरशिप का डाटा हमारे पास नहीं है। तो एक घर के अंदर एक मैन या वुमेन जो भी अनपेड वर्क करता है उस मैन और वुमेन के पास मतलब एसेट की ओनरशिप क्या है, एक पर्टिकुलर एसेट वो मैन ओन करता है या ये वुमेन ओन करती है, इसका डाटा हमारे पास नहीं है। तो भाई जेंडर बेसिस पे हम टाइम यूज सर्वे को सेग्रीगेट नहीं कर सकते। तो ये बहुत सारे पॉइंट्स यहाँ पे इंडिया के टाइम यूज सर्वे में गलतियां बताई गई हैं, ठीक है। और इंडिया में ऑथर एक और ट्रेंड बता रही है, इंडिया में ऑथर बता रही है कि देखिए जो इंडिया की गवर्नमेंट है ना वो इनफॉर्मल वर्कर्स को ज्यादा रिपोर्ट नहीं करना चाहती। होता ही है दोस्तों कि इंडिया के जो इनफॉर्मल वर्कर क्लास है वो बहुत बड़ी है, जिसको आप बोलते हो गिग इकोनॉमी। अभी ये जो गिग इकोनॉमी है, यहाँ पे जो वर्कर्स हैं वो बहुत स्कैटर्ड है, इंटरमिटेंट है, कभी काम मिला कभी काम नहीं मिला। तो हाउस होल्ड का जो काम करती है वुमेन वो कभी उस काम को रिपोर्ट करती नहीं है किसी को। तो बहुत सी चीजें यहाँ पे निकल के आती हैं।
अब यूएस में क्या होता है, यूएस में या फिर यूरोप जैसी कंट्रीज में अगर आपने एक हफ्ते में एक घंटे भी काम किया है तो उसको ऐड किया जाएगा टाइम यूज सर्वे में। ऐसा नहीं है। इंडिया में एक हफ्ते में या तो एक दिन टाइम यूज सर्वे किया जाएगा या दो दिन टाइम यूज सर्वे किया जाएगा। अब उस एक दिन या दो दिन में जो काम कर रहा है उसका डाटा तो इंक्लूड कर लिया जाएगा, लेकिन बाकी वीक ऑफ डेज में जो काम कर रहा है उसका डाटा इंक्लूड नहीं किया जाएगा। ओवरऑल टाइम यूज सर्वे की रियल एसेंस को आपको जानना है तो हफ्ते भर में जो एक घंटा काम भी कर रहा है उसके काम को भी आपको जोड़ना चाहिए। बट इंडिया में ऐसा नहीं हो रहा है। इंडिया में जिस दिन टाइम सर्वे होता है और हफ्ते में सारे दिन टाइम यूज सर्वे नहीं होता है, इंडिया में एक दिन होगा या किसी दो दिन हो जाएगा। तो उन दिनों में जिन लोगों को काम किया उनको तो आपने ऐड किया, बट हफ्ते के बाकी पांच दिन जिन लोगों ने काम किया उनको ऐड ही नहीं किया। जरूरी थोड़ी ना है कि जो लेबर इकोनॉमी में लोग काम कर रहे हैं उनको हर दिन काम मिले, कभी कभी उनको काम नहीं भी मिलेगा। तो बस यही बातें बताई जा रही है कि आईएलओ का जो रेजोल्यूशन है इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस वाला और सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 5.4, उसके हिसाब से जिस तरीके से टाइम यूज सर्वे कराने की बात की गई है उस हिसाब से टाइम यूज सर्वे नहीं कराया जा रहा, बस इतना ही यहाँ पे बोला जा रहा है। अब Scorched Earth Politics, इसमें क्या बताया जा रहा है, Trump's effort to sabotage the transition process will harms US recovery prospects. Donald Trump हार गए, जो बाइडेन जीत गए, बट कहीं ना कहीं डोनाल्ड ट्रंप अपनी हार मानने को तैयार नहीं है। वो अलग-अलग प्रकार से ये बता रहे हैं कि कोविड नाइनटीन पैंडेमिक में मेल इन वोटिंग को इस्तेमाल करके एक बड़े लेवल पे वोटर फ्रॉड हुआ है और मुझे हरा दिया गया है। अब जुडिशरी में इस केस को खींचने के पूरे मूड में थे डोनाल्ड ट्रंप, बट वो खींच नहीं पा रहे हैं क्योंकि जो लीड है जो बाइडेन की डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर वो बहुत ज्यादा है। वो अलग बात है कि इस बार 70 मिलियन वोट्स मिले हैं डोनाल्ड ट्रंप को और पिछली बार लगभग 60 मिलियन वोट्स मिले, तो 10 मिलियन वोट ज्यादा मिले, बट कहीं ना कहीं डोनाल्ड ट्रंप हार गए। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप हारने के बाद भी जो नवंबर और दिसंबर का टाइम है उसमें इस हद तक डैमेज कर रहे हैं यूएस की डेमोक्रेसी को, जिसको बोला जा रहा है Scorched Earth Politics. यानी कहीं ना कहीं ये डेमोक्रेसी के ऊपर एक अटैक है। जब देश के लोगों ने चुन के ये बोल दिया कि आप प्रेसिडेंट नहीं बन सकते, जो बाइडेन प्रेसिडेंट है, तो आपको डिग्निफाइड वे से, ऑनर के तरीके से आपको अपनी गद्दी छोड़ देनी चाहिए, लेकिन अपनी गद्दी वो छोड़ नहीं रहे हैं दोस्तों। ठीक है, यहां पे बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो रही है। जैसे कि फॉर एग्जांपल यूएस के एडमिनिस्ट्रेशन में एक डिपार्टमेंट है general service administration. General service administration की चीफ है यूएसए में एमिली मर्फी। तो जब जो बाइडेन ने इलेक्शन जीत लिया था तो अब तक एमिली मर्फी को ये अनाउंसमेंट करनी चाहिए थी कि जो बाइडेन साहब जीत गए, बट अब तक general service administration department of USA ने अनाउंसमेंट नहीं किया। इस अनाउंसमेंट से होता क्या, इस अनाउंसमेंट से होता ये कि जो नई पार्टी चुन के आ रही है, जो नए प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट चुन के आ रहे हैं, वो क्या करेंगे, उनको कुछ पैसा मिल जाएगा ताकि वो अपने आगे आने वाले एजेंडा को टेकअप कर सके। तो ऐसा था कि अगर जीएसए चीफ एमिली मर्फी ये अनाउंस कर देती कि मिस्टर बाइडेन जीत गए हैं, तो यूएस आप कह सकते हो कॉफर से 6.3 मिलियन डॉलर मिलते, कांग्रेस से 6.3 मिलियन डॉलर मिलते जो बाइडेन की टीम को, ताकि वो अपने काम को आगे ले पाते। लेकिन ऐसा हो नहीं रहा। कहीं ना कहीं इस अनाउंसमेंट को, ऑफिशियल अनाउंसमेंट को कि जो बाइडेन जीत गए, इसको डिले करा रहे हैं ट्रंप साहब। जो पैसा जाना है जो बाइडेन उनकी टीम के पास, उसको डिले करा रहे हैं। क्यों डिले करा रहे हैं? क्योंकि ट्रंप साहब जब तक ऑफिस में हैं तब तक वो पूरी तरीके से अपनी मनमानी करने के मूड में है। और मान लीजिए बाद में ट्रंप साहब चार्ज ले भी लेते हैं जनवरी में, तो भी ये जो पॉलिटिक्स वाली जो डिबेट चल रही है ना, डेमोक्रेट वर्सेस रिपब्लिकन, ये बहुत ज्यादा शार्प और पोलराइज हो गई है। तो कहीं ना कहीं जो बाइडेन जब पावर में आ भी जाएंगे, उसके बाद इंपॉर्टेंट डिसीजंस लेने में उनको कैबिनेट अप्रूवल की जरूरत पड़ेगी। जैसे कैबिनेट अपॉइंटमेंट्स के लिए किसी भी लेजिस्लेटिव एजेंडा को आगे मूव करना है तो उसको केवल हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव से पास नहीं कराना हो जाता है, सेनेट से भी पास कराना होता है। और सेनेट में कौन मेजॉरिटी में? रिपब्लिकन मेजॉरिटी में। तो रिपब्लिकन लीडर हैं सेनेट में मैक, मिच मैककॉनल। मिच मैककॉनल ऐसा कहा जा रहा है कि बाइडेन के लिए एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं। तो ओवरऑल बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन के लिए प्रॉब्लम ज्यादा है। और प्रॉब्लम इसलिए ज्यादा नहीं है क्योंकि कोविड नाइनटीन पैंडेमिक फैला है, कोविड नाइनटीन पैंडेमिक की वजह से प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम इसलिए भी ज्यादा एक्सेलरेट हो रही क्योंकि जो रिपब्लिकन्स हैं, जो आउटगोइंग प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप हैं, वो डिग्निफाइड वे से अपनी कुर्सी नहीं छोड़ रहे हैं। और कहीं ना कहीं ये ऐसा करके अमेरिका के अगेंस्ट काम कर रहे हैं। अमेरिका के साथ ये लोग प्यार का क्लेम करते हैं, अमेरिका को आगे बढ़ाने का क्लेम करते हैं, बट जाते जाते गद्दी छोड़ते छोड़ते इस हद तक वो अमेरिका की डेमोक्रेसी फैब्रिक को बिगाड़ रहे हैं कि आगे आने वाली गवर्नमेंट के लिए काम करना मुश्किल हो जाए, जो कि एक सही चीज नहीं है। लास्ट आर्टिकल में बात करते हैं डिजिटल नेशन। देखिए, इंडिया एक बहुत बड़ा स्मार्टफोन मार्केट है, एक बहुत बड़ा इंटरनेट एक्सेस का मार्केट है। 750 मिलियन यानी 75 करोड़ स्मार्टफोन कनेक्शन है इंडिया में। ओके, अब आप देखो जो डिजिटल सर्विसेज इंडिया में जिस तेजी से आई है उसने इंडिया को मदद ही की है। पहले क्या होता था कि अगर आपको इलेक्ट्रिसिटी का बिल बढ़ना है तो आप इलेक्ट्रिसिटी के ऑफिस के बाहर जाके लाइन लगाइए। अब आप क्या करिए, पेटीएम खोलिए और पेटीएम इलेक्ट्रिसिटी पेमेंट ऑप्शन में चले जाइए या एयरटेल में चले जाइए। बहुत तरीके की जो आपकी ऑनलाइन पेमेंट ऐप्स हैं, ऐप्स हैं, वहां पे ऑनलाइन बिजली का पेमेंट कर सकते हो। तो कहीं ना कहीं हमारे टेक्नोलॉजी सेक्टर ने, हमारे फिनटेक ने, जहां पे फाइनेंस को टेक्नोलॉजी से मिला दिया गया है, चीजों को आसान कर दिया गया है। और कहीं ना कहीं कोविड नाइनटीन के पैंडेमिक के बाद भैया सबको फिजिकल डिस्टेंसिंग करनी है, कहीं जाना नहीं है, वर्क फ्रॉम होम करना है, तो यहां पे भी डिजिटल मीडिया का एक मेजर रोल है। लेकिन नरेंद्र मोदी साहब ने बेंगलुरु टेक समिट में बोला है कि देखिए, भले ही हमने टेक्नोलॉजी को आगे बढ़ाया है, बट ये बोल देना कि इंडिया की वे ऑफ लाइफ अभी डिजिटल हो गई है, ये सही नहीं है। क्योंकि मोदी साहब यहां पे क्या बोल रहे हैं या फिर क्या बोलने की कोशिश कर रहे हैं, True measure of digital nations is the readiness of governments to use technology to create open participatory public systems that citizens consider trustworthy. यानी कि भैया आप टेक्नोलॉजी का प्रयोग करिए ताकि ओपन और पार्टिसिपेटरी पब्लिक सिस्टम्स को आप डेवलप कर सको जो कि सिटीजन्स के लिए ट्रस्टवर्दी हो।
डिजिटल वेलफेयर के सिस्टम को हमको प्रमोट करना है और प्रमोट किया भी जा रहा है। तो भाई सिटीजन सर्विसेज को कॉमन सर्विस सेंटर्स के थ्रू लेके आया जाता है। उसके बाद एग्रीकल्चर को ऑनलाइन एडवाइस दी जाती है। डिजिटल पेमेंट्स वेलफेयर बेनिफिट्स के आपके बैंक अकाउंट में होते हैं। चार लाख पीपल को टेलीलॉम स्कीम के अंदर ऑनलाइन लीगल एडवाइस दी गई। तो ये सब जो डिजिटल मेथड्स है वो बहुत पोटेंशियल है, बहुत तगड़े हैं। इनफैक्ट जो रोड सेफ्टी की बात कर लीजिए, बहुत से ऐसी जगह हैं जहां पे आप डिजिटल सेफ्टी आर्किटेक्चर को एक्सटेंड कर सकते हो। जैसे रोड सेफ्टी में अगर आप ऑनलाइन मोड का इस्तेमाल करो तो एक्सीडेंट मॉर्टेलिटी रेट जो कि अभी के लिए डेढ़ लाख है साल का, उसको कम किया जा सकता है। फिर यहां पे कुछ और बातें बोली जा रही हैं। हेल्थ सेक्टर में डिजिटल टेक्नोलॉजी को जोड़ना इंपॉर्टेंट है। हमारी जो सक्सेसिव गवर्नमेंट से इन्होंने क्या अनाउंस किया है कि भाई यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज हम लोग लेके आएंगे 2022 तक। और ऐसा नहीं है कि जो प्रेजेंट की बीजेपी की सरकार है उसी ने बोला है कि यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज लेके आना 2022 तक। प्लानिंग कमीशन जो अर्स्टवाइल प्लानिंग कमीशन था जिसको 2014 में हटा दिया गया, उसने भी जो अपना रोड मैप रिलीज किया था उसमें बोला था कि 2022 तक यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज हम लोग लेके आएंगे। अब यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज में डिजिटल कंपोनेंट बहुत इंपॉर्टेंट है और ऐसा नहीं है कि डिजिटल कंपोनेंट इंडिया में है नहीं, आयुष्मान भारत है और आयुष्मान भारत के अंदर हर इंडिया के सिटीजन के लिए अपनी डिजिटल हेल्थ आइडेंटिटी बनाने की कोशिश की जा रही है। और इस डिजिटल हेल्थ आईडी के चलते एक आदमी की हेल्थ कंडीशन क्या है वो किसी भी डिस्पेंसरी में जाएगा, उसकी हेल्थ आईडी खोल के हम लोग जान लेंगे। कहीं ना कहीं ओवरऑल इसमें जो खर्चा है वो बढ़ता जा रहा है। प्लानिंग कमीशन ने 2011 में एस्टिमेट किया था कि अगर यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज देनी है तो दशमलव एक से दशमलव पांच परसेंट ऑफ जीडीपी का इन्वॉल्वमेंट हो सकता है। अभी के लिए कहा जा रहा है कि तीन से पांच परसेंट ऑफ जीडीपी के इन्वॉल्वमेंट में आप यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज दे पाओगे। कुल मिला के इलेक्ट्रॉनिक डिलीवरी ऑफ सर्विसेज की बात होती है। जैसे डिजिटल हेल्थ आईडी, आईडी का अनाउंसमेंट किया था प्रधानमंत्री मोदी जी ने रिपब्लिक डे की स्पीच पे, सॉरी इंडिपेंडेंस डे की स्पीच से रेड फोर्ट से। लेकिन अब बात यह है कि डिजिटल हेल्थ आईडी की जब बात की आयुष्मान भारत के अंदर जोड़ने के लिए, तो बहुत सारे और चैलेंजेस उठाए। उस समय के एडिटोरियल के पेपर्स खुल गए कि आप बेसिक लेवल पे डिजिटल हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर तो दे दो, सब चीज तो आपने प्राइवेटाइज कर दी है, डिजिटल हेल्थ आईडी लाके आप कर क्या लोगे। ये भी कुछ हद तक बात सही है। हमारा जो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर है वो पूरी तरीके से प्राइवेटाइज हो चुका है और प्राइवेट एंटरप्राइजेस केवल प्रॉफिट मोटिव पे काम करते हैं। तो मान लीजिए आप एक डिजिटल हेल्थ आईडी बना भी देते हो तो उसका फायदा तब होगा जब इंसान की बीमारी को पता करने के बाद उसके ट्रीटमेंट के ऑप्शन हो, और ट्रीटमेंट के ऑप्शन जब पैसे पे आ जाते हैं तो गरीब आदमी इलाज अफोर्ड नहीं कर सकता। तो जरूरी यह है कि डिजिटल हेल्थ इंटरवेंशन को ग्राउंड लेवल पे इंफ्रास्ट्रक्चर हेल्थ इंटरवेंशन के साथ जोड़ना जरूरी है, तो ही हमारे देश में डिजिटल टेक्नोलॉजी को हेल्थ सेक्टर सुधारने में प्रॉपर तरीके से इन्वॉल्व किया जा सकता है। कोई खास पॉइंट नहीं थे, पहले इन पॉइंट्स को मैंने खासकर डिस्कस कर रखा है। So thank you for watching friends, have a great day, good bye.